नमस्कार साथियों, अत्र कुशल सब भांति सुहाई, तत्र कुशल सब राखी रघुराई। उम्मीद है कि आप सभी सकुशल होंगे और अपनी ज़िंदगी की जद्दोजहद में किसी एक मुकाम पर पहुँचने के लिए, किसी एक लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए संघर्ष कर रहे होंगे। जैसा स्वामी विवेकानंद जी ने भी कहा है, उठो जागो और तब तक मत रुको जब तक आप लक्ष्य को प्राप्त नहीं कर लेते। हालाँकि इसके बाद भी हमें रुकना नहीं होता है। ज़िंदगी में लक्ष्य आते रहते हैं, बनते रहते हैं, प्राप्त करते रहते हैं और उनमें बदलाव होता रहता है। आज हम द्वितीय श्रेणी शिक्षक प्रतियोगी परीक्षा के पहले प्रश्न पत्र में जो नवीन पाठ्यक्रम के अनुसार एक नया टॉपिक जोड़ा गया है, जो आपके सामने प्रस्तुत है, राजस्थान में विधानसभा। विद्यार्थियों और प्रतिभागियों, ये नया टॉपिक जोड़ा गया है जिससे प्रश्न आने की बहुत ज़्यादा संभावना है। कम से कम दो क्वेश्चन, सामान्यतः एक प्रश्न, परंतु दो प्रश्न भी आ सकते हैं। छोटा सा टॉपिक है राजस्थान में विधानसभा, और राजस्थान में विधानसभा का वैसा ही स्वरूप है जैसे केंद्र में एक संसदीय प्रणाली का है। तो सबसे पहले तो हमें ये समझना होगा कि राजस्थान में विधानसभा या राज्य का जो विधानमंडल है एक सदनीय है। तो क्या राजस्थान के अलावा जो 27 राज्य इस समय, 28 राज्य और 8 केंद्र शासित प्रदेश, उन 27 राज्यों में भी विधानसभा है अथवा विधानसभा के अलावा राज्य विधानमंडल का दूसरा अंग या सदन विधान परिषद है। जैसी संसदीय प्रणाली केंद्रीय स्तर पर अपनाई गई है, ऐसी ही संसदीय प्रणाली भारतीय संविधान के तहत राज्य स्तर पर भी अपनाई गई है। जैसा मैंने पूर्व व्याख्यान में भी बताया कि संसदीय प्रणाली का सबसे बड़ा आधार यही है कि कार्यपालिका, व्यवस्थापिका और न्यायपालिका, इनमें कार्यपालिका और विधायिका के बीच घनिष्ठ संबंध होना ही संसदीय व्यवस्था का सबसे बड़ा लक्षण होता है। तो राज्य स्तर पर भी हमने संसदीय व्यवस्था अपनाई है और जैसे आर्टिकल 79 के अनुसार ये किया कहा गया है, उल्लिखित किया गया है कि राष्ट्रपति और दो सदनों से मिलकर भारत की संसद बनेगी, जिसमें राज्यसभा और लोकसभा दो सदन होंगी। ऐसे ही भारतीय संविधान में जब राज्य की सरकार की हम बात करें तो राज्य की सरकार के भी तीन अंग होते हैं, जिनमें कार्यपालिका, व्यवस्थापिका और न्यायपालिका, एग्जीक्यूटिव, लेजिस्लेचर एंड जुडिशरी, तीन अंग मॉन्टेस्क्यू ने थ्योरी दी है, जिसको बार बार बताने की आवश्यकता नहीं है।
मोंटेस्क्यू के द्वारा दी गई इस थ्योरी के अनुसार शासन के तीन अंग कार्यपालिका, विधायिका और न्यायपालिका है। संविधान के अनुसार पहले कार्यपालिका का जिक्र किया गया है, उसके बाद विधायिका का जिक्र किया गया है और उसके बाद न्यायपालिका का जिक्र किया गया है। राजस्थान की विधानसभा के स्वरूप को समझने से पहले हमें उस संरचना को समझना होगा जो संविधान निर्माताओं ने संविधान में मेंशन की है। भारतीय संविधान के भाग छः में अनुच्छेद एक सौ बावन से लेकर अनुच्छेद दो सौ सैंतीस तक राज्य की सरकार का, राज्य की विधायिका का, कार्यपालिका का, न्यायपालिका का जिक्र किया गया है। साथियों, भारतीय संविधान के अनुच्छेद एक सौ अड़सठ से लेकर 213 तक राज्य, प्रत्येक राज्य की विधायिका का जिक्र किया गया है। अब हम आप सोच रहे होंगे कि यहाँ पर भारतीय संविधान के अनुच्छेदों का क्यों जिक्र किया जा रहा है, जबकि हमें राजस्थान की विधानसभा पढ़नी है। राजस्थान की विधानसभा भी भारतीय संविधान का एक अभिन्न हिस्सा है। भारतीय संविधान का एक आर्टिकल है जिसका नंबर है 168। भारतीय संविधान का अनुच्छेद एक सौ अड़सठ क्या कहता है? प्रत्येक राज्य में एक राज्य का विधानमंडल होगा। जैसे केंद्र में केंद्रीय व्यवस्था विधायिका को संसद कहा जाता है, ऐसे ही राज्य में राज्य की विधायिका को राज्य विधानमंडल या राज्य की विधायिका के नाम से जाना जाता है। तो राज्य की विधायिका का जिक्र संविधान के कौन से अनुच्छेद में किया गया? अनुच्छेद एक सौ अड़सठ में किया गया। तो ये भी प्रश्न पूछा जा सकता है, राजस्थान की विधानसभा का उल्लेख संविधान के कौन से अनुच्छेद में है? अनुच्छेद एक सौ अड़सठ में ये मेंशन किया गया है कि प्रत्येक राज्य में, कि प्रत्येक राज्य में राज्यपाल और राज्यपाल के साथ दो सदनों से मिलकर राज्य का विधानमंडल बनेगा। पहले सदन का नाम विधान परिषद होगा और दूसरे सदन का नाम विधानसभा होगा। इसका मतलब साथियों, यहाँ नाम पहले विधान परिषद का दिया गया है, लेकिन वैसे पहला सदन विधानसभा होती है और दूसरा सदन विधान परिषद होती है। अब विधानसभा को समझने से पहले हमें विधान परिषद को समझना होगा कि विधान परिषद का संवैधानिक अस्तित्व क्या है या संविधान विधान परिषद के बारे में क्या कहता है। तो एक सौ अड़सठ में ये दूसरी जो इम्पोर्टेंट बात आप सुनोगे, राज्य में राज्यपाल तथा विधान परिषद और विधानसभा को मिलाकर राज्य विधान मंडल होगा। जहां जिन राज्यों में दो सदन होंगे वहां इनका नाम विधान परिषद होगा और जिन राज्यों में केवल एक सदन होगा, इसका मतलब एक सदन होगा तो यह किसकी ओर इशारा कर रहा है, उस सदन का नाम विधानसभा होगा। साथियों, आपको ध्यान रखना है, ऐसा कोई भी राज्य नहीं हो सकता जिसमें विधानसभा तो नहीं हो और केवल विधान परिषद हो।
दो सदन होंगे, परंतु यदि एक सदन होगा तो वह सदन कौन सा होगा ये संविधान तय करता है और उस सदन का नाम क्या होगा? विधानसभा होगा, विधान परिषद नहीं होगा। तो इसका मतलब है कि राजस्थान में एक सदनीय व्यवस्थापिका की बात कही गई, राजस्थान में एक सदनीय राज्य विधानमंडल है जिसका नाम विधानसभा है। यद्यपि हमने भी 2013 के वर्ष में शांताराम कमेटी की अनुशंसा के आधार पर राज्य में विधान परिषद बनाने का प्रस्ताव केंद्र को भेज रखा है, लेकिन अब केंद्र को भेज रखा है तो बनी क्यों नहीं, इस पर भी हम परिचर्चा करेंगे, क्योंकि उसका भी एक अलग संवैधानिक प्रावधान है। तो राजस्थान में विधानसभा है, विधान परिषद नहीं है। आखिरकार विधान परिषद जब एक सदन होगा तो विधान परिषद क्यों नहीं होगी, इसके पीछे हमें विधान परिषद के निर्माण की संरचना को जानना होगा। किसी राज्य में विधान परिषद होगी या नहीं, यह भारतीय संविधान का अनुच्छेद एक सौ उनहत्तर उपबंधित करेगा। साथियों, इस अनुच्छेद के अनुसार जिस भी राज्य में विधानसभा है और वह राज्य विधान परिषद बनाना चाहता है तो उस राज्य की विधानसभा को एक ऐसा संकल्प प्रस्ताव केंद्र के पास भेजना होगा, जिसको संकल्प प्रस्ताव कहते हैं। जितने सदस्य उपस्थित हैं, मतदान करते हैं, उनके दो तिहाई बहुमत से ऐसा संकल्प प्रस्ताव पारित होगा और इसे केंद्र सरकार के पास भेज दिया जाएगा। केंद्र सरकार इस बात के लिए बाध्य नहीं है कि विधान परिषद बनाए। तो विधान परिषद बनाने के लिए और विधान परिषद का अंत करने के लिए संकल्प प्रस्ताव तो उस राज्य की विधानसभा भेज सकती है, परंतु विधान परिषद का सर्जन करना यानी कि बनाना और विधान परिषद का अंत करना यानी कि विधान परिषद को समाप्त करना, ये किसके प्राधिकार में है? संसद, केंद्र सरकार के प्राधिकार में है। तो आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है, विधान परिषद का सर्जन और उत्साधन करने का अधिकार किसका है? राष्ट्रपति का, संसद का, विधानसभा का, राज्यपाल का? तो उस प्रश्न का उत्तर आपको संसद देना है। राज्य की विधानसभा केवल और केवल क्या कर सकती है? प्रस्ताव भेज सकती है। यद्यपि ऐसा भी संभव नहीं है कि राज्य की विधानसभा प्रस्ताव नहीं भेजे और संसद जबरदस्ती विधान परिषद बना दे, ये भी संभव नहीं है। ये तभी संभव है तो पहल करने का, ये आपको ध्यान रखना है कि विधान परिषद बनेगी या नहीं बनेगी, इसके लिए पहल करने का अधिकार संबंधित राज्य की विधानसभा का ही होगा। संसद अपनी इच्छा से विधान परिषद नहीं बना सकती है।
हाँ, संसद विधानसभा जब प्रस्ताव भेजती है समाप्त करने का या बनाने का, तो संसद चाहे तो बना सकती है और चाहे तो नहीं बनाए। तो राजस्थान के लिए भी प्रस्ताव है जिस पर संसद ने अभी तक कोई निर्णय नहीं किया है, विधान परिषद नहीं बनाई है। तो साथियों, अब आप समझ गए होंगे कि संविधान निर्माताओं ने ऐसा क्यों लिखा कि विधानमंडल में दो सदन होंगे, परंतु जहां एक सदन होगा उस सदन का नाम विधानसभा ही होगा, अर्थात विधान परिषद नहीं हो सकता है। ये इसका संवैधानिक बैकग्राउंड था। अब राजस्थान की विधानसभा के बारे में बात करें उससे पहले हमें विधानसभा का कंपोजिशन समझना होगा। अनुच्छेद 170 के अनुसार विधानसभा में क्या हो सकता है। नंबर एक पर किसी भी राज्य की विधानसभा की सदस्य संख्या 500 से अधिक नहीं होगी, यानी कि 500 हो सकती है लेकिन 500 से अधिक नहीं होगी। और किसी भी राज्य की विधानसभा की सदस्य संख्या 60 से कम नहीं होगी। परंतु कुछ राज्य ऐसे हैं जिनकी सदस्य संख्या 60 से भी कम है, जैसे गोवा, उसकी विधानसभा की जो सदस्य संख्या है केवल 40 है। सिक्किम, उसकी विधानसभा की सदस्य संख्या भी 60 से कम है। तो ये प्रावधान कि अधिकतम 500 से ज़्यादा नहीं होंगे और न्यूनतम कम से कम 60 होने चाहिए, परंतु संसद के प्रावधानों के तहत इससे भी कम हो सकती है। ऐसे राज्य अपवाद वाले राज्य हैं जहां आर्थिक व्यवस्थाओं को देखते हुए 60 से भी कम सदस्य संख्या को रखा गया है। तो ये संविधान का अनुच्छेद कह रहा है कि अधिकतम 500 और न्यूनतम 60 होनी चाहिए। तो राजस्थान की विधानसभा में सदस्य संख्या कितनी है, जरूर आपके दिमाग में विचार आया होगा कि 200 है। नहीं साथियों, उन्नीस सौ बावन में राजस्थान की विधानसभा की जो सदस्य संख्या थी, जिस पर हम आगे विस्तार से परिचर्चा करेंगे, वो केवल 160 थी। फिर 200 कब हुई? 1977 के वर्ष में राजस्थान की विधानसभा की सदस्य संख्या बढ़ाकर 160 से नहीं, उससे पहले भी बढ़ाएगी, दूसरी विधानसभा में, तीसरी, चौथी, पांचवी और इस बार छठवीं विधानसभा में राजस्थान की विधानसभा की सदस्य संख्या बढ़ाकर 200 कर दी गई, जो पिछले 1977 से लेकर वर्तमान में भी कितनी है, 200 है। ये आपको ध्यान रखना है कि इस वर्ष राजस्थान विधानसभा की सदस्य संख्या बढ़ाकर 200 कर दी गई 1977 के वर्ष में, और किस विधानसभा में 200 सदस्य निर्वाचित हुए, तो छठवीं विधानसभा में पहली बार 200 सीटों पर सदस्य निर्वाचित हुए। इससे पहले पांचवी विधानसभा तक एक सौ चौरासी थे और उससे पहले तीसरी विधानसभा में एक सौ छिहत्तर थे, पहली विधानसभा में 160 और दूसरी विधानसभा में एक सौ छिहत्तर। तो दो बार 160 से एक सौ छिहत्तर, सोलह सदस्य संख्या बढ़ाई गई। फिर उसके बाद आठ सदस्य संख्या बढ़ाई गई और उसके बाद फिर से सोलह सदस्य संख्या बढ़ाई गई। तो आप इस तरह से कि 160 से 16 बढ़ाकर एक सौ छिहत्तर, एक सौ छिहत्तर से 8 बढ़ाकर एक और एक सौ चौरासी से सोलह बढ़ाकर तो सोलह, आठ और सोलह इस कंपोजिशन में सदस्य संख्या बढ़ाई गई और 1977 से लेकर वर्तमान 2022 तक राजस्थान की विधानसभा की सदस्य संख्या 200 है। कई बार ये प्रश्न भी पूछ लिया जाता किस विधानसभा में 200 सीटों पर निर्वाचन लड़ा गया? छठवीं विधानसभा में। किस विधानसभा में 160 सीटों पर चुनाव लड़ा गया? पहली विधानसभा में केवल 160 सीटों पर चुनाव लड़ा गया, जिसमें से बयासी सीटें कांग्रेस को और 78 सीटें अन्य राजनीतिक दलों को प्राप्त हुई। तो ये तो विधानसभा की है। अब विधानसभा की इस संरचना में और क्या कंपोजिशन किया गया, ये भी आपको ध्यान रखना है साथियों। राज्यपाल जो कि राज्य का संवैधानिक मुखिया होता है, उस राज्यपाल के द्वारा आरंभ में ये कहा गया आंग्ल भारतीय समुदाय, आंग्ल एंग्लो इंडियन जिनको कहा जाता है, आंग्ल भारतीय समुदाय के एक प्रतिनिधि को मनोनीत किया जा सकेगा। कितने प्रतिनिधियों, केवल एक प्रतिनिधि की बात कही गई। लेकिन साथियों दूसरा आपको ये भी ध्यान रखना है, संविधान निर्माताओं ने तेईसवें संविधान संशोधन अधिनियम के द्वारा जो कि उन्नीस सौ उनहत्तर में पारित किया गया, इस एक आंग्ल भारतीय समुदाय के प्रतिनिधि का मनोनयन किया जाएगा, उसके स्थान पर ये लिखा लिख दिया गया जितना राज्यपाल उचित समझे। इसका मतलब है कि उस राज्य के राज्यपाल को यह अधिकार दिया गया कि वह आंग्ल एंग्लो इंडियन समुदाय के सदस्यों को, जितने सदस्यों को प्रतिनिधित्व देना चाहता है वह प्रतिनिधित्व दे सकता है, उनको शामिल कर सकता है। तो ये मनोनयन की व्यवस्था थी। साथियों आपको ध्यान रखना है कि केंद्र में ये व्यवस्था अनुच्छेद 331 के तहत की गई, जबकि राज्य में ये व्यवस्था triple three, three hundred thirty three article तीन सौ तैंतीस के तहत की गई है। अनुच्छेद 333 के तहत विधानसभा में एंग्लो इंडियन को राज्यपाल मनोनीत करता है, लेकिन अब इसकी क्या स्थिति है इस पर विचार करेंगे। भारतीय संविधान का संविधान संशोधन अधिनियम 104 और किस वर्ष 2019 में पारित किया गया, जिसमें ये मेंशन कर दिया गया कि 20 जनवरी, कहाँ से, ये आपको जरूर याद रखना है, 20 जनवरी, पच्चीस जन, छब्बीस जनवरी, जो 25 जनवरी लास्ट है, तो 25 जनवरी अंतिम दिन होगा 2020 का, जिसके बाद न तो केंद्र में राष्ट्रपति लोकसभा में दो सदस्यों को एंग्लो इंडियन मनोनीत कर पाएगा और न ही राज्य में राज्यपाल एंग्लो इंडियन को मनोनीत करेगा। तो इस तारीख से एक सौ चारवीं संविधान संशोधन 2019 के द्वारा क्या किया गया, अनुच्छेद तीन सौ चौंतीस ख, साथियों जरूर आपको ध्यान रखना है, अनुच्छेद तीन सौ चौंतीस के के अंतर्गत अनुसूचित जाति और जनजातियों के लिए संसद में सीटों के आरक्षण की जो अवधि थी उस अवधि को 70 वर्ष के स्थान पर 80 वर्ष कर दिया गया है।
जबकि एंग्लो इंडियन के लिए जो 70 वर्ष की अवधि थी उसको 70 वर्ष ही रख दिया गया है, तो समाप्त नहीं किया गया है, अपितु इनके मनोनयन का जो टर्म पीरियड था, समय अवधि थी, उसको एक्सटेंड नहीं किया गया है। You should be remember, तो मैं याद रखना है, आपको याद रखना है। एक सौ चारवीं संविधान संशोधन अधिनियम 2019 के द्वारा 25 जनवरी 2020 तक, इसका मतलब है कि हमारा संविधान जो 26 जनवरी 1950 को लागू हुआ था, उसके तहत आरक्षण की जो व्यवस्था थी 10 वर्ष, फिर 10 वर्ष बढ़ाते बढ़ाते ये अब इस समय अनुसूचित जाति जनजातियों के लिए इसको 2030 तक कर दिया गया है। परंतु एंग्लो इंडियन को जो प्रतिनिधित्व संविधान के द्वारा दिया गया उसको इस संविधान संशोधन के द्वारा एडजर्न कर दिया गया है, स्थगित कर दिया गया है, not abolished किया गया है। You should be remember this fact. तो साथियों, ये मनोनयन की व्यवस्था विधानसभा की है। इसके अलावा जो विधानसभा है उस विधानसभा में उस राज्य की जो पंजीकृत मतदाता हैं, ऐसे मतदाता प्रत्यक्ष मतदान के द्वारा अपने सदस्यों का निर्वाचन करते हैं। और विधानसभा के सदस्यों के निर्वाचन में कौन व्यक्ति भाग ले सकता है? उस राज्य का वह व्यक्ति भाग ले सकता है जो राज्य की किसी न किसी संवैधानिक क्षेत्र में मतदाता है। प्रत्यक्ष रूप से चुनाव होगा, जैसे केंद्र में लोकसभा का चुनाव होता है, ठीक ऐसे ही राज्यों में भारत का निर्वाचन आयोग विधानसभा के चुनाव आयोजित करवाता है। और इसलिए यहाँ राज्य के जो मतदाता हैं, निवासी हैं, ऐसे निर्वासी मतदाता अपने प्रतिनिधियों का चुनाव करते हैं। विधानसभा के चुनाव में भाग लेने के लिए लोकसभा की तरह ही कम से कम कितनी वर्ष की उम्र होनी चाहिए? 25 वर्ष की उम्र होनी चाहिए। और वह भारत का क्या होना चाहिए? नागरिक होना चाहिए। और वह राज्य का क्या होना चाहिए? रजिस्टर्ड मतदाता होना चाहिए, तभी वह तो लोकसभा में तो ए, किसी पूरे देश में कहीं पर भी वह रजिस्टर्ड मतदाता हो तो चुनाव में भाग ले सकता है, लेकिन विधानसभा में अपने राज्य में, इसका मतलब ये राजस्थान का कोई मतदाता मध्य प्रदेश से विधानसभा में चुनाव नहीं लड़ेगा, अपितु उसे राजस्थान की विधानसभा में चुनाव लड़ने का प्राधिकार दिया गया है। अपने राजस्थान में वे गंगानगर से लेकर बांसवाड़ा तक और धौलपुर से लेकर जैसलमेर तक किसी भी जिले से, किसी भी निर्वाचन क्षेत्र से, जो 200 निर्वाचन क्षेत्र हैं, 200 में से जहां से उसकी इच्छा हो वहां से वह चुनाव लड़ सकता है। यह प्राधिकार विधानसभा के सदस्यों के लिए ही किया गया है। ये तो थी विधानसभा। अब इसके पैरेलल जो विधान परिषद का नाम नहीं लिया गया, परंतु विधान परिषद का भी जिक्र करना जरूरी है, क्योंकि दोनों एक ही सिक्के के दो पहलू हैं और एक पहलू को छोड़ देना सिक्के को, प्रचलन को रोक देना है। इसलिए हमें ब्रीफ में विधान परिषद के बारे में भी जानना होगा। तो आइए साथियों, आइए साथियों विधान परिषद के बारे में जानते हैं। विधान परिषद का जिक्र भी संरचना जो है 169 में और कंपोजिशन 169 में सृजन और उत्साधन की बात कही गई, जबकि अनुच्छेद 171 में composition of the legislative council of the concerning state के बारे में डिस्क्रिप्शन दिया गया है। तो अनुच्छेद एक सौ के अनुसार ये कहा गया है कि किसी भी राज्य की विधान परिषद की अधिकतम सदस्य संख्या, मैक्सिमम, अधिकतम का मतलब होता है मैक्सिमम, अधिकतम सदस्य संख्या कितनी होगी, यहाँ पर आपको ध्यान रखना है। जिस उस राज्य की विधानसभा की जो कुल सदस्य संख्या है उस कुल सदस्य संख्या के एक तिहाई से ज़्यादा नहीं होगी। कितने से? एक तिहाई से ज़्यादा नहीं होगी। जैसे याद करने के लिए कि राजस्थान में जो विधान परिषद का प्रस्ताव भेजा गया तो विधानसभा में कितनी सीटें हैं? 200। ठीक है, आपको पता है 200 के लिए अधिकतम विधान परिषद में कितनी सीटें हो सकती हैं? केवल छियासठ। इन छियासठ सीटों में 22 प्लस 22 प्लस 5 प्लस 6 और इसके अलावा एक बटा छः राज्यपाल के द्वारा मनोनीत की जाती हैं। तो विधान परिषद में पाँच बटा छः भाग, इसका मतलब है कि इतने सदस्यों का तो क्या होता है, निर्वाचक मतदाताओं के द्वारा। इसका मतलब है सब लोग विधान परिषद के चुनाव में वोट नहीं देते, निर्वाचक गण के सदस्य मतदान करते हैं और निर्वाचक गण के सदस्य भारित मतदान या depends upon the weightage electoral systems, जो भारित मतदान प्रणाली है उसके सब वोट नहीं देते, यानी आप और हम सब वोट मतदाता नहीं हो सकते। पाँच बटा सदस्यों का चुनाव निर्वाचक गण करते हैं। इनमें कौन होते हैं? देखिए साथियों, इसमें एक बटा तीन सदस्यों का जो चुनाव है वो स्थानीय निकायों के प्राधिकरण या स्थानीय जो संस्थान हैं, जिला बोर्ड हैं, उनके सदस्यों के द्वारा इन लोगों का चुनाव किया जाता है। इसके अलावा एक तिहाई सदस्यों का चुनाव विधानसभा के सदस्यों के विधानसभा के सदस्यों के द्वारा किया जाता है। इसके अलावा एक बटा बारह सदस्यों का चुनाव उस राज्य के शिक्षक समुदाय के द्वारा किया जाता है। ऐसा शिक्षक समुदाय जो माध्यमिक शिक्षा तक यानी कि दसवीं क्लास तक पिछले तीन साल से अध्यापन करा रहा हो, वह भले ही सरकारी स्कूल हो, प्राइवेट स्कूल हो, राजस्थान या संसद के विश्व अधिनियम के द्वारा स्थापित विश्वविद्यालय स्थापित स्कूल के तहत जो अधिनियम है या रजिस्टर्ड है उस संस्था में पढ़ाने वाला शिक्षक समुदाय। इसके अलावा एक बटा बारह सदस्य, एक बटा बारह सदस्य छात्र छात्राओं के समुदाय के द्वारा निर्वाचित किया जाएगा और ऐसे विद्यार्थी, इसमें बालिकाएँ और बालक सभी शामिल हैं, ऐसे बालक और बालिकाएँ, ऐसे विद्यार्थीगण जिन्होंने स्नातक की शिक्षा प्राप्त कर ली हो। अब इससे ज़्यादा भी प्राप्त कर सकते हैं, लेकिन कम से कम स्नातक होने चाहिए और ऐसे स्नातक की शिक्षा उन्होंने फर्जी डिग्री प्राप्त नहीं की हो, अपितु मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से डिग्री प्राप्त की हो।
ऐसी डिग्री प्राप्त करने वाले विद्यार्थियों का समूह है जिन्होंने तीन साल पहले डिग्री प्राप्त की थी, यानी कि उनकी ग्रेजुएशन की डिग्री भी कितनी वर्ष पुरानी होनी चाहिए? तीन वर्ष पुरानी होनी चाहिए। अभी आपने ग्रेजुएशन किया और आपको वोट देंगे तो आपको वोट देने का अधिकार नहीं मिलेगा। तीन वर्ष पहले आपने ग्रेजुएशन किया है तो आपको विधान परिषद के सदस्य में वोट देने का प्राधिकार है। और जैसा मैंने पहले बताया, लोकसभा, राज्यसभा, विधानसभा, विधान परिषद, राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति सबके चुनाव भारत का निर्वाचन आयोग कराता है। तो ये थी विधान परिषद की निर्वाचन संरचना। इसके अलावा जो आपको खास बात याद रखनी है वो ये है कि एक बटा छः सदस्यों का उस राज्य के राज्यपाल के द्वारा मनोनयन किया जाता है। ये आपको याद रखना है। मनोनयन क्यों याद रखना है? क्योंकि राष्ट्रपति अनुच्छेद 80 खंड तीन के अनुसार राज्यसभा में 12 सदस्यों को चार क्षेत्रों से मनोनीत करता, जबकि राज्यपाल अनुच्छेद 171 के क्लॉज के तहत विधान परिषद में एक बटा छह सदस्यों को पाँच क्षेत्रों से मनोनीत करता है। तो ये पाँच क्षेत्र कौन से, ये आपको ध्यान रखना। चार क्षेत्र तो हैं, लेकिन क्रम भी आपको ध्यान रखना है। पहले क्रम पर नंबर एक पर साहित्य के क्षेत्र में, नंबर दो पर विज्ञान के क्षेत्र में, नंबर तीन पर कला के क्षेत्र में, नंबर चार पर सहकारी मूवमेंट, सहकारी आंदोलन के क्षेत्र में, और नंबर पाँच पर क्या होगा दोस्तों? नंबर पाँच पर होगा समाज सेवा के क्षेत्र में। तो ये पाँच क्षेत्र हैं जिन क्षेत्रों में स्पेसिफिक नॉलेज होल्ड करने वाला, विशेष ज्ञान रखने वाला हो, या उसको ही having a practical knowledge of these field, इन क्षेत्रों में जो एक व्यवहारिक ज्ञान का अनुभव रखता है, ऐसे लोगों को राज्यपाल अपने राज्य की विधान परिषद में नॉमिनेट कर सकता है। तो ये थी साथियों विधान परिषद की संरचना। और राजस्थान ने भी अपने यहाँ विधान परिषद बनाने के लिए केंद्र को प्रस्ताव भेज रखा है और इसलिए उसमें छियासठ जो सदस्यों की बात है अभी तक केंद्र सरकार ने इसे मंजूर नहीं किया है। अब हम बात करते हैं राजस्थान की विधानसभा की, कि राजस्थान में अब तक कितनी विधानसभाओं के चुनाव हो चुके हैं। तो बिल्कुल साथियों आपको बेफिक्र होकर डरने की जरूरत नहीं है। आपको याद रखना है कि पंद्रह विधानसभाओं के निर्वाचन हो चुके हैं। अब आपको मैं स्टेप बाय स्टेप यदि बताऊँ तो जो पहली विधानसभा है उसका गठन कब हुआ था, ये प्रश्न आपसे पूछा जाएगा। राजस्थान की पहली विधानसभा का गठन कब हुआ था? आपके तोते उड़ गए होंगे, याद नहीं आ रहा होगा, बिल्कुल आपको ध्यान रखना है। राजस्थान की पहली विधानसभा का गठन हुआ था तेईस फरवरी उन्नीस सौ बावन। बिल्कुल आपको याद रखना है, तेईस फरवरी उन्नीस सौ बावन को राजस्थान के विधानसभा का पहली बार गठन हुआ और राजस्थान की विधानसभा की पहली विधानसभा का जो कार्यकाल था वो उन्नीस सौ से साथियों उन्नीस सौ सत्तावन तक था। इस विधानसभा के कुछ मुद्दों का भी आपको ध्यान रखना है। इस विधानसभा में कितनी सीटों के लिए चुनाव हुए? 160 सीटों पर चुनाव हुए साथियों। और 160 सीटों में से कांग्रेस को कितनी सीटें मिली साथियों? कांग्रेस को सीटें मिली 82 और बाकी की अन्य दलों को सीटें मिली। इसके अलावा पहली विधानसभा के बारे में क्या याद रखना आपको? पहली विधानसभा में मुख्यमंत्री कौन थे? टीकाराम पालीवाल। तो राजस्थान के पहले निर्वाचित सदस्य के रूप में मुख्यमंत्री बनने वाले व्यक्ति का नाम था टीकाराम पालीवाल। ये आपको याद रखना है। टीकाराम पालीवाल ऐसे जब राजस्थान के मुख्यमंत्री थे तो राजस्थान की पहली विधानसभा के प्रोटेम स्पीकर कौन थे? बिल्कुल साथियों आपको ध्यान रखना है, राजस्थान की विधानसभा के पहले प्रोटेम स्पीकर महाराव। आपको आश्चर्य होगा कि राजा कहाँ से आ गए? महाराव संग्राम सिंह। आपको बिल्कुल ध्यान रखना है। टीकाराम पालीवाल की नियुक्ति भी किसने की थी? उस समय राजस्थान के राज प्रमुख थे और राज प्रमुख का नाम क्या था? महाराजा सवाई सिंह। जब 1 नवंबर 1956 तक राज प्रमुख थे, उसके बाद राज्यपाल का पद शुरू हुआ था, इसलिए राजा थी वो और राजाओं के द्वारा लोकतंत्र को आगे बढ़ाया गया। ये खूबी थी भारतीय लोकतंत्र की और ये खूबी थी सरदार वल्लभ भाई पटेल की आयरन विल पावर की लोहे जैसी इच्छा शक्ति, जिसकी बदौलत उन्होंने लोकतंत्र को पसंद किया। इसके बाद साथियों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है, राजस्थान की पहली विधानसभा के अध्यक्ष कौन थे, स्पीकर कौन थे? राजस्थान की विधानसभा के जो पहले स्पीकर थे उन स्पीकर का नाम मेरे दोस्त का नाम है और वो नाम है नरोत्तम लाल जोशी। तो नरोत्तम लाल जोशी को राजस्थान की विधानसभा का पहला स्पीकर बनाया गया। तो उपाध्यक्ष किसको बनाया गया? दूसरा प्रश्न, डिप्टी स्पीकर किसको बनाया गया? डिप्टी स्पीकर का नाम था दोस्तों लाल सिंह शक्तावत। तो स्पीकर और deputy speaker, speaker Narottam Lal Joshi और डिप्टी स्पीकर लाल सिंह शक्तावत और प्रोटेम स्पीकर महाराव संग्राम सिंह और राज प्रमुख सवाई मान सिंह। तो ये राजस्थान की पहली विधानसभा के तथ्य थे साथियों। अब राजस्थान की विधानसभा के कार्यकालों की यदि हम बात करें तो राजस्थान की विधानसभा, दूसरी विधानसभा का कार्यकाल क्या था? उन्नीस सौ सत्तावन से साथियों बिल्कुल आपको याद आ गया आ गया उन्नीस सौ बासठ था। तीसरी विधानसभा का कार्यकाल साथियों बिल्कुल आपको याद आ गया होगा उन्नीस सौ बासठ से उन्नीस सौ सड़सठ था। बिल्कुल आपकी मेमोरी पावर बहुत अच्छी है। चौथी विधानसभा का कार्यकाल उन्नीस सौ सड़सठ से, बिल्कुल आपने लाइन पकड़ ली है और इस लाइन के हिसाब से ही आप काम कर रहे हो। उन्नीस सौ सड़सठ से उन्नीस सौ बहत्तर तक ये कार्यकाल था। और पांचवी विधानसभा का कार्यकाल साथियों बिल्कुल उन्नीस सौ सड़सठ से उन्नीस सौ बहत्तर। आपको बिल्कुल ध्यान रखना है। उन्नीस सौ बहत्तर चौथी विधानसभा का कार्यकाल। पांचवी विधानसभा का कार्यकाल उन्नीस सौ बहत्तर से उन्नीस सौ सतहत्तर था, उन्नीस सौ बहत्तर से उन्नीस सौ सतहत्तर। इसके अलावा छठवीं विधानसभा का जो कार्यकाल था दोस्तों, वह 1977 से 1980 था। यहाँ ब्रेकडाउन हुआ, ये आप ध्यान रखोगे, उन्नीस सौ सत्तर, सतहत्तर से 1980 विधानसभा बीच में ही भंग कर दी गई। और अब इसके बाद जो विधानसभा बनी वो विधानसभा सातवीं विधानसभा थी, जिसका कार्यकाल 1980 से उन्नीस सौ पिचासी था। इसके बाद विधानसभा आठवीं विधानसभा बनी, जिस आठवीं विधानसभा का काल उन्नीस सौ पिचासी से उन्नीस सौ कितना होगा, उन्नीस सौ पिचासी से उन्नीस सौ नब्बे। बिल्कुल आपको याद आ गया, नौवीं विधानसभा का कार्यकाल, आठवीं विधानसभा का कार्यकाल। फिर से नौवीं विधानसभा के कार्यकाल में ब्रेकडाउन आया उन्नीस सौ नब्बे से इस विधानसभा का कार्यकाल केवल उन्नीस सौ तिरानवे तक था। इसके बाद आपको कार्यकाल ध्यान रखने के लिए दसवीं विधानसभा का कार्यकाल ध्यान रखना होगा और दसवीं विधानसभा का कार्यकाल बिल्कुल साथियों आपको याद आ गया उन्नीस सौ तिरानवे से उन्नीस सौ अट्ठानवे ये कार्यकाल था। और उसके बाद अशोक गहलोत की एंट्री हो गई तो उन्नीस सौ अट्ठानवे से उन्नीस सौ अट्ठानवे से दो हज़ार तीन, बिल्कुल अब आपको याद आ गए होंगे, अब बार बार याद करने की जरूरत नहीं है। फिर दो हज़ार तीन से बिल्कुल बिल्कुल साथियों बिल्कुल आपकी बात सही है, दो हज़ार तीन से दो हज़ार आठ और दो हज़ार आठ से दो हज़ार तेरह और दो हज़ार तेरह से दो हज़ार अट्ठारह और दो हज़ार अट्ठारह से दो हज़ार तेईस। ये राजस्थान की अब तक की पंद्रह विधानसभा हैं और जो आगामी चुनाव होंगे वो सोलहवीं विधानसभा के चुनाव होंगे। अब विधानसभाओं के बारे में यदि कुछ जिक्र किया जाए साथियों तो कुछ ब्रीफ में इंट्रोडक्शन की अगर हम बात करें कि विधानसभाओं में और क्या पूछा जा सकता है आपके प्रश्न पेपर में, तो ये पूछा जा सकता है सबसे ज़्यादा अवधि तक कौन सी विधानसभा चली, तो सर्वाधिक अवधि तक चलने वाली विधानसभा कौन सी थी? बिल्कुल दिमाग के घोड़े दौड़ाइए, सर्वाधिक अवधि तक चलने वाली विधानसभा थी पांचवी विधानसभा। वेरी गुड। सबसे कम अवधि तक चलने वाली विधानसभा कौन सी थी? सबसे कम अवधि तक चलने वाली विधानसभा बिल्कुल इसके जस्ट आगे छठवीं विधानसभा थी। सबसे ज़्यादा जो विधानसभा की बैठकें हुई वो दूसरी विधानसभा में हुई। इसके अलावा आपको ये ध्यान रखना है कि कौन सी, कौन सा ऐसा व्यक्ति था जो एक ही नेता विधानसभा का प्रोटेम स्पीकर भी था। इसका मतलब ये बिल्कुल बिल्कुल आपको ध्यान रखना है कौन ऐसा व्यक्ति था जो विधानसभा का प्रोटेम स्पीकर भी था और वह विधानसभा का स्पीकर भी बना और वह विधानसभा का उपाध्यक्ष यानी कि डिप्टी स्पीकर भी बना, डिप्टी स्पीकर भी बना। तो ऐसा कौन व्यक्ति था? बिल्कुल आपको याद रखना है, ऐसे व्यक्ति का नाम था पूनम चंद विश्नोई। तो पूनम चंद विश्नोई को ये गौरव प्राप्त हुआ कि वह विधानसभा का प्रोटेम स्पीकर भी बना और वह विधानसभा का स्पीकर भी बना और वह विधानसभा का डिप्टी स्पीकर भी बना। इसके अलावा आपको ध्यान रखना कि सर्वाधिक लंबे समय तक विधानसभा के अध्यक्ष रहने वाले नेता कौन हैं? तो सर्वाधिक लंबे कार्यकाल तक, सर्वाधिक कार्यकाल तक विधानसभा के अध्यक्ष कौन रहे हैं? सर्वाधिक लंबे कार्यकाल तक विधानसभा के अध्यक्ष रहने वाले का नाम जरूर आपको पता होगा। इनका राम नाम है राम निवास मिर्धा। ये राजस्थान की विधानसभा के लंबे समय तक अध्यक्ष रहे हैं। ऐसे नेता जो विपक्ष के नेता भी रहे और मुख्यमंत्री भी बने, इनमें भैरव सिंह, हरदेव जोशी और वसुंधरा राजे तीन लोगों का नाम आता है। लंबे समय तक या ऐसा कौन से मुख्यमंत्री थे जिन्होंने एक बार भी विधानसभा का सामना नहीं किया? ये बिल्कुल लोकसभा की तरह चौधरी चरण सिंह ने सामना नहीं किया। ऐसे विधानसभा का सामना नहीं करने वाले, सामने का मतलब यहाँ लड़ाई करने से नहीं है, विधानसभा में जाने से, तो विधानसभा का सामना नहीं करने वाले राजस्थान के मुख्यमंत्री कौन थे? ऐसे मुख्यमंत्री का नाम था साथियों हीरालाल देवीपुरा। नाम उसका हीरालाल था, लेकिन हीरालाल डर गया और वह जा नहीं पाया। इसके अलावा आपको ये भी ध्यान रखना है कि राजस्थान की विधानसभा जो राज्य विधानसभा के रूप में राज्य विधानमंडल का पहला सदन माना जाता है, निम्न सदन माना जाता है, इसी विधानसभा के प्रति राज्य की मंत्री परिषद सामूहिक रूप से उत्तरदायी होती है। तो ये था साथियों विधानसभाओं के रूप में। और यदि सर्वाधिक जनसंख्या विधानसभाओं की सदस्य संख्या की बात करें तो सबसे ज़्यादा विधानसभा की सदस्य संख्या उत्तर प्रदेश की है और कितनी है? 403 है। और सबसे कम अगर विधानसभा की सदस्य संख्या की बात करें तो सबसे कम विधानसभा की सदस्य संख्या वो है राज्य संघ शासित प्रदेश पुदुचेरी की है। और अगर बात करें राज्यों की तो सबसे कम सिक्किम राज्य में केवल 32 सीटें हैं, राजस्थान में 200 सीटें हैं। निसंदेह ये राजस्थान लोक सेवा आयोग के द्वारा नया टॉपिक जोड़ा गया है और उसमें से प्रश्न आएंगे और बखूबी आप मेरे व्याख्यान को सुनेंगे और समझेंगे तो आप अपने प्रश्नों का जो भी प्रश्न पूछा जाए उसका उत्तर आसानी से दे सकेंगे। यदि मेरे आपको मेरा वीडियो, ये व्याख्यान, पीपीटी और कंटेंट गुणवत्तापूर्ण लगा, पसंद आया तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ, दोस्तों के साथ जो प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं उनको भी फ्री ऑफ कॉस्ट मेरे कंटेंट का लाभ मिल सके, इसलिए सब्सक्राइब करना, उसको लाइक करना और उसको शेयर करना। आप सभी के प्रति मैं आभारी हूँ। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।